नमस्कार साथियों। साथियों देखिए, आपने terrace garden में बहुत सारा सामान पड़ा हुआ है जो अनयूज्ड है। अब देखिए, ये मेरे पास कुछ एक जाली सी पड़ी थी छोटी सी, जो हमारे इससे ग्रीन नेट से बच गई थी। दो एंगल पड़े हुए थे। इसके अलावा ये जो तिकोना सा टाइटैनिक जैसा जहाज़ सा देख रही, इसमें कोई मिठाई हमें देख गया था, वो पड़ा था। एक गमले, कुछ पत्थर पड़े हुए थे, तो हमने सोचा कुछ इसका बनाया जाए। तो देखिए, ये एक ऐसी गाड़ के गमलों में पत्थरों के बीच में दो पिलर और ये एक स्ट्रक्चर तैयार किया हमने। और ये जब ये तैयार हो गया तो एक ख्याल आया कि क्यों ना हम आगे जन्माष्टमी का त्यौहार आ रहा है तो हम एक श्री कृष्ण गो श्री कृष्ण जो हैं उनके लिए एक झूला तैयार किया जाए, जो जन्माष्टमी तक हमारे खूब अच्छे से काम आएगा और खूब अच्छा लगेगा, रौनक रहेगी हमारे terrace garden में। तो हमने वही सोच के आगे की इसकी संरचना को आगे बढ़ाया। तो आप देखेंगे कि kabad Se Jugad कैसे बनता है, best out of waste कैसे बनता है, हम ट्रेस को ट्रेजर में कैसे बदलते हैं और एक क्रिएटिविटी जिसको कहते हैं क्रिएटिविटी, Creative Idea एक आता है। खास करके ये चीज़ें बच्चों से करवानी चाहिए। तो देखो बहुत अच्छी संरचना तैयार हो जाती है कि हम बेकार चीज़ों से, देखिए हमने कुछ अपने डक्स, कुछ प्लांट्स रख दिए और ये एक ग्रीन है हमारे पास मैट पड़ी हुई थी वो रख दी उस स्ट्रक्चर के ऊपर। और देखिए कितनी सुंदर संरचना तैयार होगी। ये जाली जो आगे लगी हुई है इस पे कुछ हमारी झालर सी पड़ी हुई थी घर में बेकार। और ये देखिए श्री कृष्णा लड्डू गोपाल जो हमारे पास एक मूर्ति थी उसको हमने वही जो टाइटेनिक नुमा जहाज था जो जिसमें कोई हमें गिफ्ट कर गया था मिठाइयाँ, उसका नीचे का जो वो था उसमें हमने एक पेपर रख के लड्डू गोपाल को उसमें, श्री कृष्णा जी को उसमें बैठा दिया और देखिए उनका झूला तैयार हो गया। ये हमने दो जो एंगल वाले पिलर है उन पे जो हैंगिंग बास्केट की जंजीरें होती है उन्हीं से इसको लटका दिया और देखिए कितना सुंदर सा तैयार हो गया। और पीछे की तरफ आप देखेंगे तो उसमें हमारी कुछ मूर्तियाँ जो टेराकोटा की मूर्तियाँ होती हैं, मिल जाती हैं सस्ती सस्ती, वो हमने रख दी। और उसमें पीछे की तरफ एक हमारे पास लाइट पड़ी थी जो हमारे जीरो वाट के बल्ब होते हैं उनके, उनको लगा दिया, तो उनसे पीछे की तरफ काफ़ी अच्छी रोशनी हो गई। तो terrace garden में पेड़ पौधों फूलों के बीच में इस सुंदर सी संरचना को देखकर खुद ही अंदर से निकलता है कि यहाँ पे क्यों ना haryali teej मनाई जाए। तो haryali teej का त्यौहार हमने इसी स्थान पर अपने झूले पर अपने परिवार के सदस्यों के साथ बड़े हर्षोल्लास के साथ मनाया। तो है ना साथियों terrace garden का बहुत फ़ायदा। terrace garden में हम कुछ लोग कहते हैं हम पेड़ पौधों के लिए बहुत कुछ करते हैं। मेरा कहना है ये कि हम कुछ नहीं करते पेड़ पौधे के लिए, बल्कि हमारी खुशी के लिए पेड़ पौधे बहुत कुछ करते हैं। तो साथियों नमस्कार, फिर मिलते हैं ऐसे वीडियो में।